हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel all in one T T में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ मुख्यमंत्री द्वारा दिए गए शिक्षकों के आश्वासन या वचन लागू करने के लिए लेटर जारी की गई है। सभी मंत्रीगण शिक्षकों के पक्ष में आए हैं, उसी से संबंधित ये लेटर है और ये सभी जिला के शिक्षकों के लिए महत्वपूर्ण सूचना है। तो चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और जानते हैं संबंधित संपूर्ण सूचना को। आप लोगों को याद होगा तो याद होगा ही कि मुख्यमंत्री ने शिक्षकों को क्या आश्वासन दिया था, उसी को लागू करने के लिए ये लेटर जारी किया गया है। तो फ्रेंड्स, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और जानते हैं संबंधित संपूर्ण सूचना को। उससे पहले जो इस चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन उसे प्रेस कर लीजिए ताकि शिक्षा विभाग से जुड़ी हुई कोई भी बड़ी छोटी अपडेट का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके। तो फ्रेंड्स, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और जानते हैं संबंधित संपूर्ण जानकारी को। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि ये जो लेटर है बिहार सरकार, नीरज कुमार सचेतक सत्तारूढ़ दल, सदस्य विधान बिहार विधान परिषद, मुख्य प्रवक्ता जनता दल यूनाइटेड बिहार। पत्रांक नंबर यहाँ दिया है। सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी, सभी प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी बिहार। विषय जो है माननीय मुख्यमंत्री बिहार द्वारा सदन में दिए गए वचन या आश्वासन के परिपालन के संबंध में सत्ताईस तीन चौबीस की तिथि को ये लेटर प्रकाशित की गई है। विषयांकित संदर्भ में विदित है कि गत बजट सत्रावधि 2024 में माननीय मुख्यमंत्री द्वारा विधानमंडल में बिहार सरकार की ओर से सदन की भावना को देखते हुए सूबे के विद्यालयों की संचालन अवधि पूर्वाह्न 10 बजे से अपराह्न 4 बजे निर्धारित किए जाने हेतु वचन या आश्वासन दिया गया था, लेकिन आज महीने भर बीत जाने के पश्चात भी आपके द्वारा इस आशय का परिपालन नहीं किया जा रहा है कि है जो लोकतांत्रिक व्यवस्था के तहत भारतीय संविधान के प्रावधानों एवं बिहार विधानमंडल की शक्तियों तथा बिहार कार्यपालिका नियमावली के उपबंधों के विपरीत है। अलबत्ता माननीय मुख्यमंत्री जी के आधिकारिक वक्तव्य के बावजूद सूबे के विद्यालयों में आपके साथ साथ जिला एवं प्रखंड स्तर के सभी विभागीय अधिकारियों के द्वारा शिक्षकों की निरंतर वेतन कटौती किए जाने का आदेश निर्गत किया जा रहा है, जो अनुचित एवं गैरकानूनी है। आपका ये कृत्य बिहार विधानमंडल की प्रक्रिया एवं कार्य संचालन नियमावली के तहत विधायिका के निमित्त प्रदत्त शक्तियों के विपरीत है। अतः उक्त के आलोक में आपसे अपेक्षा है कि संसदीय प्रणाली में विधायिका को प्रदत्त शक्तियों, उनकी सुरक्षा एवं संरक्षा को सर्वोच्च प्राथमिकता देते हुए माननीय मुख्यमंत्री के द्वारा सदन में दिए गए आश्वासन के आलोक में सरकारी विद्यालयों की संचालन अवधि पूर्वाह्न दस बजे से अपराह्न दस बजे तक ही मान्य किया जाए तथा इस क्रम में शिक्षकों की वेतन कटौती का आदेश वापस लिया जाए।
सूचनार्थ नवल किशोर यादव, संजीव कुमार सिंह, नीरज कुमार। प्रतिलिपि निदेशक माध्यमिक शिक्षा शिक्षा विभाग, निदेशक प्राथमिक शिक्षा शिक्षा विभाग, संजीव कुमार सिंह, नीरज कुमार सिंह और नवल किशोर यादव। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, दोस्तों में शेयर करें। धन्यवाद।